Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी फॉरेस्ट इकोसिस्टम के बारे में। First introduction. Forest is an ecological unit. Forest जो होता है वो पारिस्थितिक रूप से पारिस्थितिकी का एक इकाई होता है। It consist of large trees and thick vegetation. Forest के अंदर, that means जंगल के अंदर क्या आता है तो बहुत बड़े-बड़े पेड़ आते हैं और साथ ही साथ क्षेत्र, उस क्षेत्र में उगने वाले पौधे आते हैं, जिस तरह का भी पौधा वो उगता है उस जगह में। The forest is a terrestrial ecosystem. Forest जो होता है वो ज़मीन में होने वाला एक पारिस्थितिक तंत्र होता है। It is a self sustaining ecological system. It is a biome. बोला जा रहा है ये जो होता है सेल्फ सस्टेनिंग होता है और एक तरह से ये जो होता है ना कि एक तरह का ऐसा कम्युनिटी जिस जगह पे प्लांट और एनिमल जो है वो प्राकृतिक रूप से साथ में रहते हैं, उसको कहते हैं Biome. A biome is a large land community formed at distinct plant, animals and climate. Biome एक ऐसा जगह है, एक ऐसा बड़ा कम्युनिटी है जिसमें क्या होता है तो बहुत अलग-अलग तरह के प्लांट्स, एनिमल और क्लाइमेट जो है मिल के रहते हैं। Types of forest. The forest are of three types. जो फॉरेस्ट होते हैं, जंगल जो होते हैं वो तीन तरह के देखने को मिलते हैं। पहला है रेन फॉरेस्ट, दूसरा deciduous forest and third coniferous forest. पहला रेन फॉरेस्ट, ये कैसा फॉरेस्ट होगा? The rain forest are evergreen forest. जो ये रेन फॉरेस्ट जो है इन्हें एवरग्रीन फॉरेस्ट कहा जाता है। The trees have broad leaf. इनकी जो पत्तियाँ जो होती है बहुत चौड़ी होती हैं। दे मतलब इनकी ये जो पेड़ होती हैं, जो ट्री होता है, इस जगह का जो ट्री होता है उसका पत्ता सब बहुत चौड़ा होता है। They occur in areas of high rainfall. Example forest of Western Ghat. जो मतलब इस जगह पे जो पेड़ जो होता है बहुत ज़्यादा बड़ा होता है और इसका एरिया भी बहुत ज़्यादा होता है। और ये इसके अंडर में आएगा कौन? तो वेस्टर्न घाट का जो जंगल होता है वो इसके अंडर में आता है। उसके बाद है डेसिडियस फॉरेस्ट। ये क्या होता है? The deciduous forest occur in moderate rainfall area. Deciduous forest ऐसा होता है, मतलब होता है ना मॉडरेट, मीडियम साइज में उसका वहाँ पे बारिश होता है। They have a broad leaf. वहाँ पर भी लीव्स कैसे होंगे? ब्रॉड्स होंगे। They shed leaves during winter season. और वहाँ पे जो है जब ठंडा का मौसम आएगा तो वहाँ पत्ता जो है वो झड़ने शुरू हो जाता है। उसके बाद है कॉनिफेरस फॉरेस्ट। इसमें क्या होगा? Coniferous forest contain needle like leaf. Coniferous forest में जो होता है उनके पत्ते, वो जो पेड़ जो होते हैं उसका पत्ता सब कांटा जैसा होता है, कांटे की तरह होता है। They are also called alpine forest और टेगा। इस तरह के फॉरेस्ट को अल्पाइन फॉरेस्ट भी कहा जाता है और टेगा के नाम से भी जाना जाता है। They contain pine trees and are evergreen. जो पाइन ट्रीज होते हैं, जो जिनका सिर्फ कोन जैसा होता है, वो इस तरह के मतलब कॉनिफेरस फॉरेस्ट में आते हैं। They occur in low rainfall areas. ये कहाँ होगा? तो लो रेनफॉल वाले एरियाज में ऐसा होता है।
उसका जो component of forest ecosystem, forest ecosystem में कौन-कौन से कंपोनेंट आते हैं? ये forest ecosystem consist of two component, namely दो कंपोनेंट आते हैं। पहला होता है एबायोटिक फैक्टर और दूसरा होता है बायोटिक फैक्टर। पहला है एबायोटिक फैक्टर। एबायोटिक फैक्टर किसको कहेंगे? The abiotic factor include non living things such as soil, water, air, sunlight, temperature, etc. जो एबायोटिक फैक्टर का मतलब है नॉन लिविंग थिंग्स, जितने भी जितने भी नॉन लिविंग थिंग्स है जैसे कि सनलाइट हो गया, सॉइल हो गया, वाटर, एयर, ये सारे एबायोटिक फैक्टर्स में आते हैं। Biotic factor, the biotic factors of the forest include plant and animal. Biotic factor में दो ही चीज़ आता है, या तो प्लांट्स आएगा या तो एनिमल्स आएगा, मतलब दो प्लांट्स और एनिमल यही दो चीज़ जो है वो बायोटिक फैक्टर्स में आते हैं। The plants of trees, shrubs and herb, जो फॉरेस्ट का जो प्लांट कम्युनिटी, जो मतलब फॉरेस्ट में जो आते हैं प्लांट्स, उसमें बेसिकली या बहुत बड़े ट्रीज आते हैं या फिर श्रब्स आते हैं या फिर हर्ब्स आते हैं। श्रब्स का मतलब होता है, श्रब्स का जो स्टेम जो होता है वो थोड़ा हार्ड होता है और हर्ब्स का स्टेम जो होता है वो सॉफ्ट होता है। The animals of a forest include elephant, monkey, deer, lion, tiger, etc. Animals forest का एनिमल्स में कौन कौन आएंगे? तो बहुत सारे जितने भी जानवर जो रहते हैं, एनिमल्स हो गया, मंकी हो गया, डीर हो गया, लायन, टाइगर और भी बहुत सारे जो आते हैं, जिराफ, ये सारे क्या आएंगे? तो फॉरेस्ट इकोसिस्टम के एनिमल्स की गिनती में आएंगे। The fight the biotic factors of the forest are classified into three types. जो बायोटिक फैक्टर जो होता है उसको तीन भाग में बांटा गया है। पहला है प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोजर। पहला है प्रोड्यूसर। इस ये किसको कहेंगे? The producer are green plant. जितना भी हरे पौधे हैं, जितना भी हरा पौधा है, सब क्या होता है? प्रोड्यूसर होता है। They synthesize food by photosynthesis. ये जो है ये अपना खाना बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। They are autotrophs. ये जो होते हैं ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, मतलब ये अपना खाना जो है वो स्वयं बनाते हैं। They use inorganic substance and sunlight. ये खाना अपना कैसा बनाते हैं? तो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस का उपयोग करके और सनलाइट का मदद से। उसके बाद है consumer. Consumer are animals, they eat plant and other animals. Consumer में ऐसा होता है, कंज्यूमर एक तरह का ऐसा एनिमल्स होता है जो प्लांट्स को खाता है या फिर दूसरे एनिमल्स को खाता है। The consumer eating plants are called herbivores. वैसे कंज्यूमर जो बस प्लांट को खाता है उसको हार्बीवर्स कहेंगे। एग्जाम्पल में डीर, हिरन आता है। The consumer eating animals are called carnivores. वैसे कंज्यूमर जो एनिमल्स को खाते हैं उसको कार्निवोर्स कहेंगे। एग्जाम्पल में tiger. The herbivore is a primary consumer and the carnivore is a secondary consumer. जो हमेशा प्राइमरी कंज्यूमर प्लांट मतलब हार्बीवोर्स होते हैं जो कि जो बस प्लांट को खाते हैं, और कार्निवोर्स वो सेकेंडरी कंज्यूमर होते हैं जो बस एनिमल्स को खाते हैं।
उसके बाद है decomposer. The decomposer break the dead bodies of producer and consumer and convert them into inorganic substance. Decomposer जो है वो तोड़ता है किसी भी डेड बॉडीज को, मरे हुए चीज़ को, चाहे वो प्रोड्यूसर का हो चाहे वो कंज्यूमर का है, उसको ब्रेक करके एक इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में बदलता है। डिकम्पोजर में कौन आएगा? तो बैक्टीरिया, फंगी, ये सब आएगा डिकम्पोजर में। In a forest one member eats at the forest में क्या होगा? तो एक मेंबर जो है दूसरे, अम, दूसरे मेंबर्स को खाता है, इस तरह का होता है। This chain of eating one another is called food chain. ये जो ये मतलब क-, खाने का जो सीक्वेंस जो बनता है इसको food chain कहा जाता है। इस फिगर को यहाँ पे ड्रॉ कर दीजिएगा।